राम से बड़ा राम का नाम, इसी को चरितार्थ करते हुए अयोध्या की पवित्र भूमि पर एक ऐसा चमत्कारी वृक्ष है जिसकी डालियों, टहनियों और छालों पर भगवान राम का नाम लिखा दिखता है। अयोध्या में इस तरीके का ये इकलौता पेड़ है जो आसपास के लोगों के बीच में आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। इस वृक्ष की जड़ों और डालियों पर भगवान राम का नाम प्राकृतिक रूप से अंकित है और समय के साथ साथ उस पर राम नाम की संख्या बढ़ती जा रही है। आसपास के लोगों को जब राम नाम पेड़ के इस चमत्कारी का पता चला तो उन्होंने इसकी रोज पूजा करनी शुरू कर दी।
अयोध्या के कण कण में राम है। अयोध्या में आप जिधर देखेंगे राम को ही पाएंगे। अयोध्या में एक ऐसा वृक्ष भी स्थित है जहां पर राम नाम अपने आप उभर कर सामने आ जाता है। अब वो उस वृक्ष में राम नाम कैसे आता है, इसके बारे में अभी तक किसी को कोई जानकारी नहीं है। वैज्ञानिक भी इस बारे में पता करने की कोशिश कर रहे हैं। इस राम नामी पेड़ के बारे में यहाँ के स्थानीय निवासियों का कहना है कि यहाँ पर इस वृक्ष की छाल से अपने आप राम का नाम उभर कर सामने आ जाता है। तो आइए जानते हैं कि इस पेड़ की और क्या विशेषताएं हैं जो इन्हें पता है।
हमारे ख्याल से ये सारी सच्चाई है, क्योंकि जो ब्रिज के छिलके निकलते हैं उसके अंदर से भी राम राम का नाम लिखा हुआ आता है। काफ़ी बार जो महात्मा संत है ना, वो अयोध्या से आकर यहाँ देखें, और इस टाइम तो इसका ब्रिज का कुछ निकल नहीं रहा है। जिस टाइम ये निकलता है ना, उस टाइम भी आकर कुछ लोगों ने चेक किया है, तो वहाँ पर जैसे छिलका हटाते हैं ना, तो उसके अंदर भी राम राम लिखा रहता है।
क्या इसके अलावा भी कोई और भी पेड़ है इस तरीके का यहाँ पर?
नहीं, इधर आसपास में तो लगभग काफी दूर तक भी इसका नाम तो नहीं सुना है कोई। ये ऐसा पेड़ है जो पहली बार किसी के नाम चर्चित में आया है कि राम ब्रिज के नाम से जाना जा रहा है। और काफी पुराना भी है, इससे पहले भी एक पुराना पेड़ था, वो तो बहुत पुराने लोग भी जानते थे। अभी के बारे में तो यही है फिलहाल।
तो आपने भी कभी देखा है कि ऐसा छाल निकालने के बाद राम का नाम दिखाई पड़ रहा है उसमें?
हाँ जी, हाँ जी, मैंने भी देखा। कुछ लोग जो हमारे यहाँ महात्मा संत आते थे, उनने भी देखा था। वो कुछ लोग उसके साथ में आए थे एक बार, तो उसने बोला आज चल के देखते हैं है कि नहीं। तो उस टाइम देखे थे छिलके जो निकल रहे थे, उसको हटाए थे तो उसके अंदर से राम का नाम था।
वास्तविक तौर पे ये वृक्ष इस क्षेत्र में नहीं पाया जाता है और इस क्षेत्र में ये अकेला वृक्ष है अपनी प्रजाति का जो कि कहीं भी रिपोर्ट किया गया है। शुरुआती दौर में इस वृक्ष को लेकर के बहुत सी भ्रांतियां थीं और ये भी कहा जाता था कि इस वृक्ष का ये धरती पर अकेला वृक्ष है, इसको अभी तक पहचाना नहीं गया है, इसके इसका विवरण कहीं नहीं मिलता है। लेकिन जब इस वृक्ष को लगभग पूरे एक सत्र में इसका अध्ययन किया गया विभिन्न सीजनों में, तो इनके फलों की भी जानकारी हुई, इसके फूलों की भी जानकारी हुई, पत्तियों की भी जानकारी हुई और अंततः ये निकल करके आया है कि ये मालवेसी कुल का स्टरकुलिया यूरेंस है। इस महत्वपूर्ण ये है कि जिस वजह से ये वृक्ष प्रसिद्ध हुआ कि इसकी छाल के नीचे राम राम का इम्प्रेशन छप करके आता है। इसके वृक्ष के तने की छाल को जब कहीं से भी हटाया जाता है तो उसमें राम नाम का एक इम्प्रेशन मिलता है और ये आज भी वैज्ञानिकों के लिए चैलेंज है कि ये राम नाम क्यों लिख करके आ रहा है, क्योंकि यह वृक्ष निश्चित रूप से भारत का तो है, बर्मा में भी पाया जाता है, लेकिन मूल रूप से ये कर्नाटक के साइड में पाया जाता है। अयोध्या में भी ये अकेला वृक्ष ही रिपोर्टेड है और कहीं नहीं पाया गया है। लेकिन भारत में यहाँ के अलावा भी ये वृक्ष जहाँ पाया जा रहा है वहाँ पर राम नाम लिखने का कहीं कोई इस तरीके का सूत्र नहीं मिलता है, न किसी ने रिपोर्ट किया है कि वहां पर ऐसा मिल रहा है। अयोध्या की धरती पर ही उस वृक्ष में राम नाम क्यों लिख करके आ रहा है, ये निश्चित रूप से भारत के वैज्ञानिकों के लिए, क्षेत्र के वैज्ञानिकों के लिए, टेक्सोनॉमिस्ट के लिए एक चुनौती का विषय है।
पितृ विसर्जन के दिन इस वृक्ष के नीचे मेले का आयोजन होता है। ऐसा माना जाता है जो व्यक्ति इस वृक्ष की पूजा करता है उसके सभी शारीरिक, मानसिक और आर्थिक कष्ट दूर हो जाते हैं। आसपास रहने वाले लोगों का कहना है कि जिस तरह से अयोध्या में दार्शनिक स्थलों का संरक्षण किया जा रहा है, उसी तरह से पेड़ का भी संरक्षण किया जाना चाहिए। इस पर शोध होना चाहिए और आने वाली पीढ़ी को इस वृक्ष के बारे में पता होना चाहिए। स्थानीय लोगों का कहना है कि अयोध्या के अलावा ऐसा पेड़ कहीं नहीं पाया जाता, लेकिन जानकारी करने पर पता लगता है कि रामनगरी के अलावा कर्नाटक में भी ऐसा ही पेड़ पाया जाता है।
इस पेड़ को लेकर वैज्ञानिक कुछ भी कहें, लेकिन लोगों की जो आस्था है वो विज्ञान से नहीं चलती है। उनका मानना है इस वृक्ष में अगर राम का नाम अंकित हो रहा है तो उसकी पूजा वो उसी तरीके से करते हैं जैसे अपने आराध्य प्रभु श्री राम की करते हैं। और वैसे भी किसी की आस्था को विज्ञान की तर्कों पर खरा नहीं उतारा जा सकता है।